सो गाइज एग्जाम में हमें iupac naming लिखने के लिए आती है और बहुत सारे बच्चों को बहुत टेंशन है। तो गाइज सबसे पहले बता देना चाहता हूँ, जो मैं अभी iupac name आपको लिखवा रहा हूँ वो, और जो मैंने वन शॉट वीडियो के अंदर आप सभी को दिया है कार्बन कंपाउंड, वो दोनों अगर आप कर लोगे तो आपकी बल्ले बल्ले। इसलिए बता रहा हूँ, जो समझा रहा हूँ उसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। और इस वीडियो का टारगेट लाइक इतना इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप सभी के लिए लाया, इतना सर पेन हो रहा है फिर भी इंपॉर्टेंट वीडियो लाया हूँ कि इसका टारगेट लाइक अराउंड कम से कम फाइव के तो लाइक कर ही दे यार, फटाफट फटाफट ठोक दो लाइक। चलो तो सबसे पहले जो हमें दिया हुआ है, जो हमें दिया C S three, C S two, C S two, C S three, okay. इसके अंदर हम देखेंगे तो टोटल नंबर ऑफ कार्बन कितना, one two three four. Number of carbon कितना है, फोर कार्बन है। अगर फोर कार्बन है, अगर टोटल एक दो तीन चार, चार कार्बन है, मतलब चार कार्बन मतलब उसका पेरेंट नेम क्या हो जाएगा, मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन। तो इसका नाम हो जाएगा एन, ओके, क्योंकि अब इसमें नंबर ऑफ कुछ अटैच नहीं है तो हम इसको लिखते हैं N butane. Butane A N इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि सबके अंदर क्या है, सिंगल बॉन्ड, तो ये याद कर लो। Then इसके बाद बी की अगर बात करूं तो बी के अंदर गाइस टोटल मिला के एक दो तीन, तीन कार्बन है, तीन कार्बन है, मतलब इसका क्या हो जाएगा, प्रोपेन। पर लास्ट वाला ई नहीं लिखते, ई नहीं लिखते। हम देखेंगे, अगर मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई आप लोगों के लिए करूं तो ये ऐसा है, C S three, C H, C S three, और इसके ऊपर ये जो OH लगा हुआ, जो फंक्शनल ग्रुप है वो अल्कोहल है, वो ऊपर लगा हुआ है। एक्चुअली बॉन्ड इस तरह से C S three, C S, C S three, O H, okay, इस तरह की चीजें। तो इसको अगर हमें हमें लिखना है तो प्रोपेन, प्रोपेन ए एन नहीं होता ना, ई नहीं लिखना है। अब मुझे बताओ फर्स्ट नंबर एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, तो फंक्शनल ग्रुप कौन से नंबर पे अटैच है, सेकंड नंबर पे अटैच है। तो हम इसको लिखते हैं, पहले कार्बन काउंट करते हैं, एक दो तीन, तो हमने तीन कार्बन है तो इसका पेरेंट नेम क्या हो गया, प्रोपेन। पर ई नहीं लिखना है, ई नहीं लिखना है, डैश डालना है। और कौन से नंबर पे अल्कोहल है, सेकंड। और अल्कोहल का जो शॉर्ट लिखते हैं, अल्कोहल पूरा नहीं लिखते, ओ एल लिखते हैं। तो propanol, propane two ol, propane two ol इसका आंसर हो गया। तो ध्यान से सुनना, तीन कार्बन, वन टू थ्री, तीन कार्बन, तो पेरेंट नेम हो गया प्रोपेन, बट ई नहीं लिखते, डैश डालना। और देखो फंक्शनल ग्रुप कौन से नंबर पे अटैच है, तो सेकंड कार्बन पे अटैच है, इसलिए लिख दिया प्रोपेन टू ऑल। अब चलते भाई तीसरा क्वेश्चन जो है हमारा methane ethane propane, methane ethane propane, total कितने कार्बन इसके अंदर, तीन कार्बन, कितने कार्बन, तीन carbon, methane ethane and propane. अब तीन कार्बन इसके अंदर है, अगर आप ध्यान दोगे तो सिंपल सा ये ये जो लास्ट वाला ये फंक्शनल ग्रुप है, ये सी ओ ओ एच, ये है हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड। कौन सा एसिड है, कार्बोक्सिलिक एसिड। तो सबसे पहले पेरेंट नेम लिखेंगे मीथेन इथेन प्रोपेन, तो प्रोपेन पहले लिख दूं, प्रोपेन ए एन ई, पर लास्ट वाले ई लिखूंगा नहीं लिखूंगा, उसके जगह मैं लिखूंगा ओइक एसिड। समझ में आया, प्रोपेनोइक एसिड। तो सबसे पहले तीन कार्बन था, एक दो तीन, तीन कार्बन था, इसलिए प्रोपेन लिखा, बट लास्ट का ई नहीं लिखा, उसके जगह पे मैंने इसका शॉर्ट जो लिखते हैं हम लोग, ओके, कार्बोक्सिलिक एसिड का ओइक होता है, क्या तो ओइक, इसलिए प्रोपेनोइक एसिड हो गया। ओके, अब चलते हैं आगे।
अगला C H three C H two N H two. अब इसके अंदर देखो कितने कार्बन है, दो कार्बन है, दो कार्बन है मतलब ये क्या हो जाएगा, ethane, E T H A N, but E नहीं लिखना है लास्ट में, ई बिल्कुल नहीं लिखना है, आप सभी को बता चुका। Ethane A M I N E, ethe ethane amine, okay ethane amine हो जाएगा, ई हटा देने का और लास्ट में हो जाएगा इथान अमाइन। क्लियर। देखो दो कार्बन है तो मीथेन इथेन होता है, methane ethane propane butane pentane hexane heptane octane nonane and decane. आपको याद होगा, अगर नहीं याद होगा तो जितना मैं बता रहा हूँ उतना कर लो। अब देखो सी एच ओ, जैसे यहाँ मैंने बताया आप सभी को, इस फंक्शन सी ओ एच, इस फंक्शनल ग्रुप का नाम है कार्बोक्सिलिक एसिड, और कार्बोक्सिलिक एसिड को कैसे लिखते हैं, ओइक एसिड लिखते हैं, लास्ट में ओइक लिखा जाता है। उसी तरह से ये सी एच ओ, ये अल्डिहाइड ग्रुप है, कौन सा ग्रुप है, अल्डिहाइड ग्रुप, और अल्डिहाइड को शॉर्ट में क्या लिखते हैं, ए एल लिखते हैं। समझ में आया। तो कितने कार्बन, दो कार्बन, मीथेन इथेन, तो सबसे पहले इथेन, बट ई लिखना है, ई नहीं लिखना है, E T H A N, E नहीं लिखना और लास्ट में ए एल, इथेनल। ओके, तो भाई ये पूरा क्लियरली मैं आप सभी को बता चुका हूँ, एकदम अच्छे से हो चुका है और ये आपको समझ में आ ही गया होगा। अब एक लास्ट में एक और ले लेते हैं। इसके अंदर देखो टोटल कार्बन कितना, methane ethane propane butane, butane total कितने कार्बन है, एक दो तीन चार, चार कार्बन है, मतलब उसको क्या बोला जाता है, ब्यूटेन बोला जाता है, और सब में सिंगल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड है इसलिए ब्यूटेन है। B U T A N E होता है, ई नहीं लिखना है। अब देखना है ये फंक्शनल ग्रुप कौन से नंबर पे अटैच है, पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे। ये ऐसा कर रहे हो तो बिल्कुल गलत कर रहे हो, ये रॉन्ग है। आपको देखना है फंक्शनल ग्रुप सबसे नजदीक कहां से अटैच है, वहां से वन टू काउंट करना है, वन टू थ्री फोर, सबसे नजदीक कहाँ है, यहां से नजदीक है ना, यहां से तो तीसरे नंबर पे आ रहा है। अगर हम यहां से अगर मैं काउंट कर रहा हूं तो तीसरे नंबर पे आ रहा है, यहां से काउंट करो दूसरे, इसलिए यहां से काउंट करो वन टू, चार कार्बन ब्यूटेन लिख दिया, ई नहीं लिखा, डैश डाला टू। अब सी ओ, सी ओ ये कीटोन ग्रुप होता है, सी ओ क्या होता है, कीटोन ग्रुप, याद रखो। और कीटोन का हम हमेशा क्या लिखते हैं, वन, तो यहाँ लास्ट में लिख दे ब्यूटेन टोन। ओके, ये हो गया हमारा टोटल। अब गाइस हम चलते कुछ स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर भी हम ड्रॉ कर लेते हैं। तो अब बहुत सारे स्ट्रक्चर्स मैं आप सभी को दूंगा ड्रॉ करने के लिए, तो आप सभी को वो स्ट्रक्चर क्या करना है, ड्रॉ करना है। कुछ इसमें से सॉल्व करवाऊंगा, कुछ दूंगा कि आप फटाफट प्रैक्टिस करके उसका रख लो। अब इसके अंदर देखो पेंटेन टू वन लिखा हुआ है, वन मतलब सभी को मैंने आप सभी को बताया था, वन मतलब कीटोन, कीटोन का आप सभी ऐसे ही लिखते हो, सी ओ करके लिखते हो या तो। अब इसको हमें स्ट्रक्चर फॉर्म में क्या करना है, कन्वर्ट करना है। तो पेंटेन से पता चल रहा है कितने कार्बन, पांच carbon, one two three four five, पांच कार्बन हो गया, पांच कार्बन हो गया। Then to one लिखा है, टू वन मतलब सेकेंड नंबर पे। और आप सभी को याद रहना चाहिए कि जो हमारा कीटोन है वो डबल बॉन्ड लेके इस तरह से इस तरह से हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। कीटोन के अंदर सी ओ जो रहता है डबल बॉन्ड लेके इस तरह से ड्रॉ करते हैं, ये आपको याद होना चाहिए। और सब में पेंटेन मतलब ए एन नहीं है तो सब में सिंगल बॉन्ड, बाकी सब में single bond, single bond, single bond, single bond हमने दे दिया। अब याद करो यहाँ एक ही है तो अभी कितना और चाहिए, टोटल तीन लोग और चाहिए हमें, क्योंकि हर कार्बन की वैलेंसी टोटल फोर होती है। कितनी वैलेंसी फोर होती है, हमारे पास एक ही है तो यहाँ तीन हमने अटैच कर दिया। यहाँ देखो एक और दो है, वन टू है तो कितना और चाहिए, दो लोग और चाहिए, हो गया। यहाँ वन टू कितने हैं, टू ही है, तो दो लोग और चाहिए, तो दो हाइड्रोजन, जो मतलब कार्बन को टोटल चार लोग चाहिए, टोटल चार लोग चाहिए। अगर चार में से जो कम पड़ रहा है वो हम क्या करते जाएंगे, फिल करते जाएंगे बाय हाइड्रोजन यूज करके। यहाँ ध्यान दो, ये कार्बन का देखो वन टू, ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड हो गया, वन टू थ्री फोर, तो ये हो चुका है। अब यहाँ देखो कार्बन ओनली सिंगल बॉन्ड है, एक ही है, अभी भी इसको तीन लोग और चाहिए, तो हमने एच थ्री कर दिया। तो भाई इस तरह से इसका स्ट्रक्चर हो गया, एकदम सिंपल तरीका। अब चलते आगे, आगे propane two ol. Propane two ol मतलब प्रोपेन मतलब कितना कार्बन, टोटल चार carbon, one two three four. अब टू ऑल मतलब टू ऑल मतलब ऑल मतलब अल्कोहल, पर सेकेंड नंबर पे अल्कोहल लगाया हुआ, कौन से नंबर पे अल्कोहल लगाया हुआ, सेकंड नंबर पे अल्कोहल लगाया। तो इसी तरह से आपको भी सेकंड नंबर पे क्या करना है, अल्कोहल को अटैच कर देना है। और अल्कोहल का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, ओ एच होता है। ये सभी चीजें गाइस आपको याद रखना पड़ेगा। अल्कोहल का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, ए एच होता है। अब देखो बाकी सब जगह सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड पहले डाल दो, सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड हमने सब जगह डाल दिया। अब यहाँ देखो एक हाइड्रोजन है, इसको तीन लोग और चाहिए। यहाँ देखो क्योंकि कार्बन को किसी न किसी तरह चार कंप्लीट होना चाहिए, तो वन टू है, तो यहाँ दो लोग और चाहिए, तो एच टू हो गया। अब यहाँ देखो एक दो तीन हो गया, मतलब एक हाइड्रोजन चाहिए, एक दो तीन, तीन बॉन्ड कंप्लीट हो रहा है, बट एक और चाहिए, तो एक मैंने हाइड्रोजन यहाँ लगा दिया। Then यहाँ देखो एक ही कार्बन है, मतलब कार्बन के पास अभी अभी भी एक ही बॉन्ड है, कार्बन के पास एक ही बॉन्ड है, तो अभी भी इसको कितने लोग चाहिए, तीन लोग चाहिए, इसलिए तीन मतलब हाइड्रोजन लगा दिया। ये स्ट्रक्चर हो गया हमारा प्रोपेन का। अब इसके बाद आगे चलते हैं, अगला है हमारा ब्यूटोनोइक एसिड। ब्यूटोनोइक, ओइक मतलब आप सभी को ओइक नाम से ही पता चल गया, C O O H, C O O H, okay. पर हमें इसका स्ट्रक्चर बनाना है। ब्यूटोनिक, ब्यूटोनिक मतलब ब्यूटोन मतलब ब्यूटोन इसके अंदर जो है मतलब उसका मतलब चार carbon, one two three four, चार कार्बन हो गया, ओके, चार कार्बन हो गया। और एक चीज और, ब्यूटोनोइक एसिड लिखा हुआ है, अब ये नहीं लगा हुआ है कि एसिड कहाँ लगा हुआ है, तो हम हमेशा लास्ट में लगाएंगे। इस तरह से इसका बॉन्ड अटैच करना रहता है, सी ओ ओ एच होता है, तो एक हमने ऊपर इस ऑक्सीजन को डबल बॉन्ड के साथ रखा हुआ है और ये ओ एच, इसका मतलब सी ओ ओ एच ही होता है। क्लियरली समझ लो, हमेशा ओइक एसिड आया तो इस तरह का स्ट्रक्चर सबसे पहले ड्रॉ कर देने का, सी डबल बॉन्ड ओ और फिर सिंगल बॉन्ड ओ एच, क्योंकि इसका इसका फुल फॉर्म ओइक एसिड का सी ओ एच होता है, ये दिमाग में फिट कर लो। और बाकी सभी जगह सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड। अब देखो इसका, इस कार्बन का कंप्लीट हो गया क्या, एक दो तीन चार, इस कार्बन का कंप्लीट हो चुका है कहानी। इसको देखो एक दो, तो दो लोग और चाहिए। इसका देखो एक दो, तो इसको दो लोग और चाहिए। इसका देखो सिंगल बॉन्ड ही है, तो इसको एच थ्री हो गया क्लियर। अब चलते हैं आगे, नेक्स्ट इतना अमाइन, इथान अमाइन अभी हमने किया था और इसका एन एच टू होता है, आप सभी को ये चीज याद होना चाहिए, याद होना चाहिए। इथा अमाइन, इथा अमाइन मतलब ईथा मतलब कितने कार्बन, दो कार्बन, दो कार्बन हमने लगा दिया, दो कार्बन हमने लगा दिया और लास्ट में एन एच टू इसके साथ क्या हो जाएगा, कनेक्टेड हो जाएगा, एन एच टू कनेक्टेड हो गया, यहाँ भी सिंगल बॉन्ड दे दिया। आप देखो ध्यान से देखो, इस कार्बन को दो लोग मिल गए, दो लोग और चाहिए तो एच टू हो गया। इस कार्बन को देखो एक ही बॉन्ड है तो कितने लोग चाहिए, तीन लोग, क्योंकि कार्बन को हमेशा चार लोग चाहिए तो चाहिए रहते हैं। अब इसके बाद टू क्लोरोब्यूटेन, टू क्लोरोब्यूटेन सबसे पहले अब देखो क्लोरो ब्रोमो आइडो, ये सभी जितने फंक्शनल ग्रुप है ये हमेशा आगे लगते हैं, प्रीफिक्स में लगते हैं। क्लोरो ब्रोमो आइडो ये हमेशा कहाँ लगते हैं, प्रीफिक्स में लगते हैं। क्लोरो हो गया, ब्रोमो हो गया, आइडो हो गया, ये हमेशा आगे लगते हैं, तो याद रखो। अब ब्यूटेन ए एन ई है, मतलब ए एन ई मतलब सिंगल बॉन्ड, और ब्यूटेन मतलब कितने कार्बन, चार, एक दो तीन चार, हमने चार इसको अटैच कर दिया, चार हमने अटैच। अब देखो क्लोरो, टू क्लोरोब्यूटेन लिखा हुआ है, टू क्लोरो इसका आगे इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि क्लोरो हमेशा क्लोरो हो गया, ब्रोमो हो गया, आइडो मतलब क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन, ये हमेशा आगे लिखते हैं। ओके, इसके आगे, ओके पेरेंट नेम के आगे हमेशा लिखते हैं। तो यहाँ ब्यूटेन है इसलिए चार कार्बन लगा दिया। अब सेकंड नंबर पे, सेकंड नंबर पे हमारा कौन है, सेकंड नंबर पे हमारा क्लोरो है, क्लोरो मतलब सी एल लगा दिया हमने। अब बाकी जगह सब जगह ए एन ई है इसलिए सिंगल बॉन्ड सिंगल। जब भी आगे लगाते हैं तो एंड का स्पेलिंग पूरा लिखते हैं, ए एन ई पूरा लिखते हैं, ये ध्यान रखना। अब देखो अब यहाँ काउंट करो, एक है तो तीन लोग की जरूरत और, यहाँ दो है तो दो की जरूरत और, यहाँ देखो एक दो तीन है, एक दो तीन है तो एक की जरूरत। ओके क्लियरली ऐसे आपने आप समझ सकते हैं। यहाँ देखो एक ही बॉन्ड है तो तीन की जरूरत और हो गया। Then इसके बाद भाई एक और करवाऊंगा, इसके बाद आपको दो आपको होमवर्क दूंगा, आप सभी को वो करना है। अब मिथनल, मिथनल मतलब मीथा, मीथेन के साथ अल्डिहाइड अटैच है, मीथेन के साथ कौन अटैच है, अल्डिहाइड, तो एकदम अच्छे से समझो। ओके अब अल्डिहाइड, अल्डिहाइड मतलब एल, अल्डिहाइड मतलब क्या होता है एल, और उसका स्ट्रक्चर हमेशा याद रखो, उसका स्ट्रक्चर इस तरह का होता है, उसका स्ट्रक्चर इस तरह का होता है, ये दिमाग में फिट कर लो। अल्डिहाइड ये लास्ट में एल लिखा हुआ है और उसका स्ट्रक्चर इसी तरह का होता है, ये स्ट्रक्चर इसी तरह का और इसी तरह का होता है, ये दिमाग में फिट कर लो। अब एक मीथेन मतलब एक कार्बन, मीथेन मतलब एक कार्बन, और इसका स्ट्रक्चर अल्डिहाइड का स्ट्रक्चर किस तरह का होता है, इस तरह का होता है, ये आपको पता रहना चाहिए। अभी देखो एक दो तीन, एक और इसको चाहिए, एक और कौन हो गया हमारा हाइड्रोजन, हो गया कंप्लीट, हो गया कंप्लीट ना। अब इसके बाद वन ब्रोमोप्रोपेन, ब्रोमो मैंने बताया था, ब्रोमो हमेशा प्रीफिक्स में लगता है, तो वन ब्रोमोप्रोपेन ये मुझे आप कमेंट में लिख के दिखाओगे। एंड साथ ही ब्यूटोनॉन, ब्यूटोनॉन ऑन वन लिखा हो, वन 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 एक कीटोन ग्रुप है, वन एक कीटोन ग्रुप है, तो दोनों मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के दिखाओगे। और इसके बाद हम चलते हैं कुछ रिएक्शन की तरफ, आपको पहचानना है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो चीजें आपको आनी चाहिए।
ओके, सो अब इसको फटाफट हम देख लेते हैं। सबसे पहले ये देखो, ये वाला थोड़ा मैं बड़ा करता हूँ, हो सकता है आपको दिखे अच्छे से। सो भाई कभी कभी ऐसे ऐसे हमें ये जो क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया हुआ है आइडेंटिफाई करने के लिए भी आता है। तो अगर मैं फर्स्ट अगर मैं फर्स्ट अगर मैं फर्स्ट आइडेंटिफाई करूंगा नहीं, अगर मैं फर्स्ट आइडेंटिफाई करूंगा तो उसको बोलते हैं ऑक्सीडेशन। क्या बोलते हैं? ऑक्सीडेशन। फिर अगर मैं सेकंड आइडेंटिफाई कर रहा हूँ, देखो इसके अंदर क्या हो रहा है कि सभी चीज ये चीजें कंबाइन हो रही है। क्या हो रही है? कंबाइन हो रही है और कंबाइन हो रही है इससी नहीं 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 यहाँ देखो एक रिएक्टेंट है, एक रिए एक मिनट एक मिनट। सो भाई एक बार और, क्योंकि राहुल सर को कुछ काम था इसलिए मुझे बीच में रुकना पड़ा वीडियो। सो भाई C S three C S two C S two O H, okay. So भाई अगर हम यहाँ देखेंगे तो यहाँ एक बार देख लो ये क्या हो रहा है, यहाँ ये ऑक्सीजन, मैंने बोला प्रोडक्ट के साइड ऑक्सीजन देखना, तो यहाँ ऑक्सीजन ऐड हो रहा है तो ये हमारा हो जाएगा ऑक्सीडेशन। क्या हो जाएगा? ऑक्सीडेशन। अब यहाँ ध्यान से अगर देखते हो इसके अंदर रिएक्शन में ना हीट प्लस लाइट भी आता है, ओके, ये हीट प्लस लाइट भी आता है। तो ये जो हमारा रिएक्शन होता है ये कंबशन होता है। ये क्या होता है? कंबशन। याद रखो ये क्या होता है? कंबशन होता है, क्योंकि इसके साथ हीट और लाइट भी है। अगर मैं थर्ड की बात करूं, C S three C S double one C S C S three plus B R, और देखो यहाँ देखो ये बी आर इसके साथ, बी आर इसके साथ क्या हो गया है, ये दोनों के साथ, ये देखो बी आर ये दोनों के साथ क्या हो गया, ऐड हो गया और सिंगल बॉन्ड हो गया। बी आर दोनों के साथ ऐड हो गया, सिंगल बॉन्ड हो गया। और ऐसे रिएक्शन को अपन एडिंग रिएक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Addition reaction. कौन सा रिएक्शन? Addition reaction. इसके बाद मैं डी की अगर बात करूं तो C S three C S three C L two C S three C S two C L plus S C L. अब यहां देखोगे, यहां अगर एक चीज ध्यान रख रहे हो तो यहां सी एल टू है, यहां सी एल टू है, तो एक सी एल इसके पास चला गया और, और इसका H इसके पास आ गया। ध्यान दो, देखो यहां वाला दो सी एल था, एक सी एल इसके पास आ गया और यहाँ का H इसके पास चला गया, तो इसके पास चला गया तो ये एच सी एल हो गया और इसके पास एक H कम हो गया, एच टू हो गया और उसके साथ ऐड कौन हो गया, सी एल ऐड हो गया। और ये हमारा सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। ओके, याद रखो सी एल जो था सी एल टू था, एक अपना सी एल उसको दे दिया, वहां से एक हाइड्रोजन अपने पास ले लिया, तो कौन सा रिएक्शन? सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ये सब एग्जाम में कभी कभार पूछा जाता है। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं ई की बात करूं, ई में जो हमारा दिया हुआ है अगर ध्यान से देखोगे तो दूसरे साइड वाटर जो हो रहा है सेपरेट हो रहा है, वाटर अलग हो रहा है। प्रोडक्ट के साइड देखोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, वाटर प्रोडक्ट वाटर अलग हो रहा है, मतलब ये डिहाइड्रेशन रिएक्शन है। कौन सा रिएक्शन? Dehydration reaction. इसके बाद अगर मैं एफ की बात करूं तो एफ के अंदर C S three C S two C O O H plus N O H. अच्छा ये देखो सी ओ एच ये हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड है और ये ओ एच मतलब ये बेस है, तो एसिड और बेस अगर एक दूसरे से रिएक्ट हो रहा है तो सिंपल से बात है ये कौन सा रिएक्शन है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। कौन सा? Neutralisation reaction. अगर मैं जी की बात करूं C S three C O H, ये एसिड सी एस थ्री, हाँ ये देखो ये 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 वाला ये वाला रिएक्शन ये याद रखना, ये वाला रिएक्शन हमेशा याद रखना कि ये स्टरीफिकेशन रिएक्शन है। स्टरीफिकेशन रिएक्शन मैंने आप सभी को बताया था, कभी कभी एग्जाम में आप सभी से पूछा भी जाता है। तो भाई ये टोटल इतने तरह के हो गए, सभी चीजें मैंने इसके अंदर कवर की। बट एक चीज याद रखना, एक चीज जरूर याद रखना कि अगर आपको जो मैंने one shot video carbon compound का बना दिया वो भी देखना है, उसके अंदर जो मैंने बताया वो देखना है, प्लस ये देखना है। और इसके साथ ही अगर मैं आपको बताऊं तो ये वाला बॉक्स, एक बॉक्स तो अब आप आपको करने के लिए मैं दूंगा ही, ये वाला बॉक्स, ये ये किधर गया किधर गया किधर गया किधर गया, जा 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 आ, ये वाला ये वाला बॉक्स आयुपैक नेमिंग का ये वाला बॉक्स आपको भर के प्लीज कमेंट बॉक्स में इन सभी का नाम देखता हूं मैं, कौन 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 ऐसा बंदा है जो सभी का नाम फटाफट फटाफट करता है, लिखता है, जल्दी जल्दी लिखता है। जो लिखेगा उसको मेरी तरफ से हार्ट मिलेगा। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।